गुना आरून थाने शित्र के पठार महला अलाके में उस वक्त संसनी फैल गई जब रवीवार को कुछ लोगों ने खेत के नाले में शब को तेरते हुए देखा लोगों ने पुलिस को सूचना दी एक शक्स की लाश नाले में पड़ी है जब पुलिस मौकी पर आई लाश को बाहर निकाला तो शब की पहचान अशोख पुत्रफ फूल सिंग सहरिया की रूप में की गई अशोख की उम्र लगभग 15 साल बताई जा रही है जो की चार दिन से लापता था पुलिस के द्वारा मृतक की बारे में जानकरी जटाई जा रही है कि ये हत्या है या आत्मत्य इस बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता क्या नाम था उनका असोख आदिवासी कहा के रहने वाले थे बाद नम्मर एक ठाने के पीछ पतार पूंदा सुना है घर से लाप आता था ये जिसर गुरुबार के स्याम के साड़े साथ आड़ बजिस लपाता था फिर उसके ब गुवा मिला अच्छा कैसे के कुवे माराचकी मेराच के सहोफ अच्छा है किस ने देखा था पहले था है सघ्चा अपने मालूम नहीं है ऐसे थानवाह इ., और फिर एए तो आफ लोड़ते पिर रहा थो उन्हें पर बताईगे का लफाता दंटीडि यह अग्रे ओक्तार